नमस्कार दोस्तों, मैं प्रभात तिवारी और Sarthak Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है जो आप लोगों से मैं शेयर करना चाहता हूं। और ये सूचना जो संबंधित है दोस्तों, आ, सूचना न कहें एक छोटी सी जानकारी है आ, तो ज़्यादा उचित होगा। और ये संबंधित है UPHESC के एग्ज़ाम से रिलेटेड, यानी उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग इलाहाबाद यानी प्रयागराज जो एग्ज़ाम कराता है उससे संबंधित। तो सबसे पहले हम ये इस न्यूज़ को पढ़ लेते हैं। एक न्यूज़पेपर की कटिंग है जो आप अभी अपने आ, मोबाइल पर देख पा रहे हैं। हम आपको बता दें दोस्तों कि ये न्यूज़पेपर किस की कटिंग है मैं आपको नहीं आ, बता सकता हूँ। रीज़न है कि मुझे नहीं मालूम है और मुझे व्हाट्सएप के माध्यम से आ, जो न्यूज़पेपर की कटिंग है वो मुझे प्राप्त हुई है। ये किसी न्यूज़पेपर की कटिंग मैं स्वयं लेता हूँ तो उसकी मुझे जानकारी होती है और उस न्यूज़पेपर का मैं नाम आपको प्रकाशन की डेट के साथ में शेयर करता हूँ, तो इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। लेकिन जो भी खबर इसमें है उस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो परीक्षा में लागू होगी माइनस मार्किंग। UPHESC ने शुरू की लिखित परीक्षा की आंतरिक तैयारी, डेढ़ दशक का अनुभव जरूरी। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा आप लोग जानते हैं कि जो प्रिंसिपल की पोस्ट आई हुई है उससे संबंधित एग्ज़ाम होना है, तो उसी संबंधित ये खबर है। राज्य ब्यूरो प्रयागराज अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में प्राचार्य भर्ती के लिए होने वाली लिखित परीक्षा में माइनस मार्किंग लागू रहेगी। जी हाँ दोस्तों, माइनस मार्किंग लागू होने जा रही है। जो आपके प्राचार्य की भर्ती परीक्षा है होने वाली है उसमें माइनस मार्किंग लागू हो सकती है, जिसमें किसी प्रश्न का उत्तर विकल्प गलत भरने पर सही उत्तर से भी अंक काटे जाएंगे। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग यानी UPHESC ने यह व्यवस्था पहली बार लागू की है। साक्षात्कार 20 अंक का होगा। UPHESC ने आवेदन लेने के साथ ही परीक्षा की नीतियां भी बना ली हैं। यह व्यवस्था उन अभ्यर्थियों के ज्ञान की परख भी लेगी जो 15 साल या उससे अधिक समय से शिक्षण कार्य कर रहे हैं। UPHESC ने प्राचार्य भर्ती के लिए लिखित परीक्षा की आंतरिक तैयारी शुरू कर दी है। इस परीक्षा के माध्यम से अशासकीय महाविद्यालयों के प्राचार्य के 290 पदों पर भर्ती होंगी। परीक्षा में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों को कम से कम 15 साल का शैक्षणिक अनुभव जरूरी है। इसके आवेदन किए जा रहे हैं। इसके प्रश्न पत्र बनवाने के लिए UPHESC ने नीतियां बना ली हैं, जिसके तहत लिखित परीक्षा 100 अंकों की और साक्षात्कार 20 अंकों का होगा। हालांकि अभी इसकी औपचारिक घोषणा नहीं की गई है। आसार जताए जा रहे हैं। इसके लिए UPHESC के साथ ही अभ्यर्थियों ने भी पाठ्यक्रम के आधार पर अपनी तैयारी तेज कर दी है। दोस्तों, तो ये न्यूज़पेपर की जो कटिंग है इससे ये जानकारी हमें जो मिल पा रही है कि UPHESC जो है Negative marking करने जा रहा है अपने जो प्राचार्य के एग्जाम होना उसमें। तो दोस्तों देखिए, क्या यदि ये चूँकि पहली बार ये लोग करने जा रहे हैं माइनस मार्किंग की व्यवस्था, और जैसा हम लोगों ने UPPSC LGDC exam की भी बात की थी तो उसमें भी जो इस बार माइनस मार्किंग की व्यवस्था है, और यदि UPHESC इसी पैटर्न को आगे बढ़ाता है तो ये इस बात की पूरी पूरी संभावना बन रही है कि भविष्य में जो UPHESC assistant professor के एग्ज़ाम होंगे उसमें भी माइनस मार्किंग की व्यवस्था लागू हो सकती है। देखिए अभी श्योर नहीं है, ये एक अनुमान मात्र है, मैं आपको क्लियर कर दूं। और यदि ऐसा होता है, माइनस मार्किंग की व्यवस्था लागू होती है, तो देखिए, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, जो लगातार कंटिन्यू अपना अपनी तैयारी कर रहे हैं। और ये अच्छा भी होता है जब कोई व्यक्ति जो है लगातार जो को, कोई कैंडिडेट है लगातार अपनी तैयारी करता है। तो जो लोग भी UPHSC assistant professor की तैयारी कर रहे हैं या असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब पाना चाहते हैं तो उनके लिए मेरी यही सलाह रहेगी कि आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखिए। और यदि माइनस मार्किंग भी लागू होता है तो ज़रूर थोड़ी सी जो कट ऑफ है वो डाउन जा सकती है, पेपर थोड़ा डिफ़िकल्ट लग सकता है यानी सिलेक्शन के लिए, लेकिन ऐसा नहीं कि असंभव है, सारा कुछ आसान है। जो लोग लगातार तैयारी करते हैं तो उनके लिए जो है किसी भी प्रकार की जो दिक्कत नहीं होने वाली है। तो अभी तो ऐसी व्यवस्था नहीं लागू हुई है, लेकिन हो सकता है कि यदि प्राचार्य परीक्षा में एक बार Negative marking आ रही तो हो सकता है कि यूपीएचएससी अपनी आगामी परीक्षाओं में जो UPHSC assistant professor संबंधित है उसमें भी माइनस मार्किंग की व्यवस्था ला दे। तो अभी तक तो दोस्तों ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आई हुई, हमें नोटिफिकेशन का भी इंतज़ार करना चाहिए। और दोस्तों देखिए, ये बात शेयर करने का मेरा आधार क्या है, जैसा आप लोग जानते होंगे कि जो यूपीपीसीएस का पहले एग्ज़ाम होता था उसमें माइनस मार्किंग नहीं लागू होती थी। तो सबसे पहली बार जो है 2018 में यूपीपीसीएस ने जो है माइनस मार्किंग अप्लाई किया था। तो उसके बाद आप देख लीजिए कि जो जीडीसी के एग्ज़ाम प्रस्तावित है 2019 में, उसमें भी माइनस मार्किंग का प्रस्ताव आ गया। तो ये पूरी पूरी संभावना है कि यूपीएचएससी यदि जो प्राचार्य की परीक्षा है उसमें माइनस मार्किंग अप्लाई कर रहा है तो आने वाली जो आगामी परीक्षाएं हैं UPHSC assistant professor की, उसमें भी माइनस मार्किंग की व्यवस्था हो सकती है। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों, और ये इन्फॉर्मेशन मुझे ऐसा लगा कि ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों से शेयर करना ज़रूरी है, क्योंकि जो कैंडिडेट लगातार UPHSC assistant professor की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए जो है ये काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है और वो अपनी तैयारी को और अच्छे तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो आज का पसंद आया होगा। हम आपसे फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।